और अच्छे उसको फ्रेंटक लिए को कॉ Act err is इसको प्रेंगे कोकि करने के बाद इन दो बार और अच्छे से इसको मसाझ कर लोगे, और अब और आपको जो फ्लेवर का बनाना आप सब कुछ यहां पे डाल सकते हो ठीक है यास बिल्कुल भी अपना बंद है जब पूरा ठंडा हो गया तब मैं इसको मसाज दे रही है होचे से आप इसको एक प्लेट में लेके या किसी बोर्ड पे लेके भी कर सकते हो सिलिकॉल मैट पे भी कर सकते हो अब इसको ले लेंगे मैट पे मैं इसमें से चोटा पाट ले रही हूं कि यह और थोड़ी दर थंडा होगा तो भी चलेगा और हम इसको अच्छे से मिक्स कर रहे हूं अब आप किसी भी मोल्ड में बना सकते हो जैसी भी आपको शेप देना आप दे सकते हो थोड़ा सारूल और यह मेरी कटोरी रिड़ी है मैं इसको लोंगी पेपर कप में और हम इसके ओपर डालेंगे यह इस स्टॉबरी क्रश जो भी आपको शेप चाहिए जो भी शेप चाहिए आप उसको लीजिए हम ऐसी वाटी और एक दो बना लेंगे आप परफी शेप भी दे सकते हो हर बर मिक्स कर लीजिए ताकि वो दाना न लगे और हम एड़ करेंगे इसमें स्टॉबरी क्रश तो यह स्टॉबरी वाटी हमारी रेडी हो गई I hope आप सबको आजकल आईव अच्छा लगा होगा बनाईए कोई भी डाउट्स रहेगा तो प्लीज मेसेज में